आइए शुरू करते हैं। एक सबसे पहला प्रश्न देखिए आपसे पूछा जा सकता है इंटरव्यू के अंदर, what makes you qualified for this teaching position, कि आपको इस teaching position के लिए कौन सी बातें हैं जो कि आपको इसके लिए योग्य बनाती हैं। ठीक है, तो इसमें मैंने आपको एक वीडियो शेयर किया था और आपके बायोडाटा में भी आपको पता है कि सूटेबिलिटी वाला जो पॉइंट है, पॉइंट नंबर 9 है कि आप क्यों इस पोस्ट के लिए सूटेबल हैं, क्यों आप इस पोस्ट के लिए योग्य हैं। ठीक है, उसके अंदर हमने काफ़ी डिटेल्ड डिस्कशन की थी और उसी के आधार पे आप इसका उत्तर भी क्या कर सकते हैं, बता सकते हैं। तो मैं आपको एक ओवरव्यू आइडिया देने की कोशिश करता हूँ इसमें। इसमें आपको क्या ध्यान रखना होगा, देखिए इसमें आपको सबसे पहली बात जो ध्यान रखनी है कि हमें अपनी जो टीचिंग पोस्ट है, जो हमारी टीचिंग पोस्ट है, उसको ध्यान में रखते ही अपना उत्तर बताना है। अगर हम पीजीटी के टीचर हैं तो हम बहुत छोटे बच्चों के हिसाब से अपने उत्तर को यहाँ पे नहीं बता सकते, वो प्रैक्टिकल आंसर नहीं होगा। तो हमारी जो टीचिंग पोस्ट है उसके हिसाब से हमें इसके आंसर को मॉडल करना है। दूसरी बात अगर हम देखें तो हमसे क्या एक्सपेक्टेड है, expected from me as a teacher, as a teacher मुझसे क्या यहाँ पे अपेक्षा रखी जाती है, उस बात को भी कहीं ना कहीं मुझे ध्यान में रखना पड़ेगा। और तीसरी बात होती है कि मेरा जो एक तरीके से एजुकेशनल बैकग्राउंड है, ठीक है, या मेरी जो एक तरीके से एबिलिटीज़ हैं, उन एबिलिटीज़ को भी हम ध्यान में रखेंगे और उसी एबिलिटीज़ को भी हम कहीं ना कहीं बायोडाटा में पूरे ओवरऑल प्रेजेंट कर रहे होंगे, तो उसके आधार पे ही इसका आंसर होना चाहिए। यानी कि अगर ऐसा हम करते हैं तो हमारा आंसर जो होगा वो प्रैक्टिकल होगा और वो एक्सेप्टेबल होगा, व्यवहारिक होगा, बिहेवियरल होगा और उसको स्वीकार करने में इंटरव्यू पैनल को कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखते हुए क्या बता सकते हो कि आप इस पद के लिए क्यों जिम्मेदार हो। जैसे सपोज करिए अगर पीआरटी के बच्चे हैं तो पीआरटी के बच्चों से क्या एक्सपेक्टेड, पीआरटी के बच्चों को अगर आपको पढ़ाना है, प्राइमरी टीचर अगर आपको बनना है, तो आपसे एक्सपेक्टेड क्या होगा कि आप बच्चों के साथ ज़्यादा पॉजिटिव इंटरेक्शन करें। तो आप इंटरेक्शन को या कम्युनिकेशन स्किल को अपना एक क्या बना सकते हैं, आधार बना सकते हैं कि मैं बच्चों के लेवल पे जाके उनसे बातचीत कर सकता हूँ। ठीक है, या आप कह सकते हैं कि सर मुझे बच्चों से बातचीत करना पसंद है और बच्चों से बातचीत करने के क्रम में मैं कोशिश करता हूँ कि मैं उनकी समझ के दायरे पे जाके उनकी अंडरस्टैंडिंग लेवल को समझते हुए मैं उनसे बात करूँ, जिसमें मुख्य कारक ये होते हैं कि भाषा सरल हो, मेरी सहज हो, उनके दैनिक जीवन से संबंधित हो, जुड़ी हुई हो और मनोरंजक हो। अगर मनोरंजक बातचीत बच्चों से की जाएगी अधिगम कराते समय या उनको लर्न कराते समय, और वो लैंग्वेज जो मैं यूज़ करूँगा अगर वो बच्चों के लेवल की होगी, बच्चों के अंडरस्टैंडिंग में ईजी होगी, तो निश्चित रूप से बच्चे उस विषय को जल्दी सीखेंगे। तो एक पॉइंट हम ये रख सकते हैं इसमें। दूसरी बात हमसे क्या की जाती है हमसे ये उम्मीद की जाती है कि एक टीचर क्या करे, एक्शन बेस्ड या एक्टिविटी बेस्ड टीचिंग करे। तो हम ये भी कह सकते हैं कि चूंकि मैंने अपने जीवन काल में बहुत सारे नाटकों में, बहुत सारे मंचों पे प्रदर्शन किया है, परफॉर्मेंस की है, इसलिए कहीं ना कहीं मैं बच्चों को पढ़ाते समय एक एक्टिविटी बेस्ड टीचिंग कर सकता हूँ, या मैं खुद एक ऐसा आर्टिस्ट हूँ जो कि डिमॉन्स्ट्रेट कर सकता हूँ चीज़ों को बच्चों के सामने, जिससे कि वो जल्दी सीख सकते हैं, विजुअलाइज करके भी सीख सकते हैं। ये वो व्यक्ति बोले जो कि इस चीज़ को आगे जस्टिफाई कर सके। अगर उससे अगला प्रश्न पूछा जाता है कि ठीक है, आप मान लीजिए बच्चों को त्रिभुज पढ़ाओगे तो त्रिभुज पढ़ाने में आप बच्चों को किस तरीके से डिमॉन्स्ट्रेट करोगे, आप कुछ ऐसी एक्टिंग करके दिखाइए जिससे कि बच्चों को त्रिभुज आसानी से समझ आ जाए, या फिर आपको कोई पोएम पढ़ानी है तो आप कैसे उसको एक्ट करके एक्टिविटी के माध्यम से, एक्शन के माध्यम से पढ़ाओगे। तो वहां पे अगर आप हेसिटेट करोगे, अगर आप संकोच करोगे और आप नहीं कर पाओगे ठीक से काम, और आपने बोला क्या कि मैं एक्शन बेस्ड या एक्टिविटी बेस्ड टीचिंग कर सकता हूँ, तो फिर वो जस्टिफाइड नहीं होगा। तो ध्यान रखेंगे कि हम जो भी बात करेंगे आंसर में अपने, वो हम जस्टिफाई कर सकें, और उसके ऊपर अगर हमें तुरंत कुछ करने के लिए कहा जाए तो वो हमारे लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है। We should take that opportunity and we should not hesitate. Now if you are going to give this type of answer for this question, so you need to be prepared for it. You need to prepare for practice. You can practice it before the interview and you can make it easy for yourself. आप उसके लिए कॉन्फिडेंट हो जाएं और आप जब मौका मिले तो परफॉर्म करें, ठीक है। और इसके लिए आप जो है हमारे माइक्रो टीचिंग के कई सारे वीडियोस हम डाल रहे हैं, कुछ बच्चों के जो ठीक लग रहे हैं, जिसको कि मॉडल किया जा सकता है, जिसको कि देखकर आप सीख सकते हैं काफी कुछ, उसको आप फॉलो कर सकते हैं आप चाहें तो, कि उसी तरीके से आप भी घर पे परफॉर्म करें। अगर आप घर पे हैं और अगर आप यहाँ पे हैं तो आप यहाँ पे तो अवसर आपको डेली मिल ही रहे हैं अलग अलग तरीकों से, आप उसको यहाँ पे भी प्रदर्शन करने की, परफॉर्म करने की जो कोशिश करें और आप उसमें एक्सपर्ट होते चले जाएं। ये बात है। तीसरी बात हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं, देखो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि we can understand the learner's need, understanding of children's needs और expectations। मुझे बच्चों की अपेक्षाओं का ज्ञान है, मैं बच्चों की अपेक्षाएं समझता हूं कि बच्चे क्या अपेक्षा रखते हैं हमसे, या आप कह सकते हो बच्चों की ज़रूरतें मैं समझता हूं। क्योंकि आप ध्यान रखिए कि छोटे बच्चों को आप पढ़ा रहे हैं तो छोटे बच्चे इतने सक्षम नहीं है कि वो अपनी ज़रूरतों की खुद पहचान कर लें या वो अपने हिसाब से लर्निंग के लिए मटेरियल इकट्ठा कर लें। तो निश्चित रूप से यहाँ पे आपका ये ध्यान रखना पड़ेगा आपको अपनी कक्षा में सारे बच्चों पे ऑब्जर्व करते हुए कि which of the learner of the class is learning properly and which of the learner is facing problem. If any learner is facing problem, it may be possible that learner will not explain to you it, and you'll have to predict, you'll have to understand that which learner is facing which problem, right? On the basis of that, if you'll have to initiate the communication with the learner and you'll have to can say find out the real problem of the learner to learn how to learn, right, और आप उसको डील आउट कर पाओगे। तो ये कुछ बातें हैं जो आप यहाँ पे कह सकते हो कि भाई इस पोस्ट के लिए आप क्यों सुटेबल हो। तो आप ये आपसे क्या पूछा गया था, प्रश्न क्या था, फिर से मैं रिपीट करता हूँ, what makes you qualified for this teaching position. तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो कि मुझे इसके लायक बनाती हैं। और दूसरी जो एक खास बात है वो क्या कह सकते हो कि I complete all required qualifications, I complete all required qualifications। ठीक है, अगर किसी के पास एक्सपीरियंस है तो वो क्या कर सकता है, इसके साथ जोड़ सकता है कि I have experience of teaching to primary level students for 2 years, 3 years, 1 years, whatever, है ना। एंड उस एक्सपीरियंस की वजह से सर मेरा जो अपना अनुभव है वो इतना एनरिच हो गया है, बच्चों की समझ इतनी अच्छी हो गई है कि उस अनुभव का भी लाभ मुझे मिलेगा पढ़ाने में, और उस अनुभव के लाभ की वजह से पहले ही दिन से मैं अपना बेस्ट जो है अपने स्टूडेंट्स को दे सकती हूँ या दे सकता हूँ, और उनको एक अच्छे अधिगम अनुभव के साथ जोड़ सकता है या जोड़ सकती हूँ। तो ये भी हम यूज कर सकते हैं। किनके साथ ये अप्लाई होगा, जो बच्चे एक्सपीरियंस रखते हैं। तो हम देखो कई तरह की बातें कर सकते हैं, इंटरेक्शन की बात कर सकते हैं, एक्शन एक्टिविटी की बात कर सकते हैं, understanding of children's needs, expectation, psychology, जो भी आप टर्म यूज करना चाहो वो कर सकते हो। ठीक है, आप इसमें इंक्लूसिव क्लास की बात कर सकते हो, आप इसमें टीचिंग एड्स की बात कर सकते हो कि मैं अलग अलग तरीके की टीचिंग एड्स से बच्चों को पढ़ा सकता हूँ। आप इसमें बोल सकते हो कि मैं बच्चों को उनकी डेली लाइफ से रिलेट करके पढ़ा सकता हूँ, मेरे अंदर वो टैलेंट है, योग्यता है। अब ये जो भी बातें आप करोगे, बस ये ध्यान रखना कि इस चीज़ के ऊपर आपको कुछ करने के लिए कह दिया जाए वहीं पे ऑन the spot, तो आप स्पॉन्टेनियसली उसको ढंग से कर पाएं। ये इंटरव्यू के लिए स्पॉन्टेनियस होगा, आपको अभी बताया जा रहा है, आपको अभी पता है, तो आप इसको अच्छे से तैयार कर सकते हो, प्लान आउट कर सकते हो एग्जाम के इंटरव्यू के पहले। ठीक है, तो ये पहले क्वेश्चन का आंसर आपका। इसी तरीके से जो बच्चा TGT के लिए जाएगा लेट से, तो बस क्या होगा कि आइडियाज और वही रहेंगे आपके, ठीक है, उसको कहने का या उसको जस्टिफाई करने का ढंग क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। हम TGT में जाएंगे तो हम क्या बोलेंगे कि भाई I have interactive skills और communication skills, I can communicate bilingually with the children, मैं बच्चों से बाइलिंगुअली बातचीत कर सकता हूँ, उनकी लैंग्वेज को समझ के या उनकी एक तरीके से जो बैकग्राउंड है लैंग्वेज की उसको समझ के उनको मैं अपने टॉपिक या कंटेंट को समझाने की कोशिश कर सकता हूँ। ठीक है, एक्शन एक्टिविटी जब यहाँ पे हम करेंगे तो यहाँ पे जो एक्शन एक्टिविटी होगी वो डिफरेंट हो जाएगी थोड़ी सी, इसमें बच्चों का पार्टिसिपेशन ज़्यादा हो जाएगा। इसमें साथ ही साथ हम ये कह सकते हैं कि जैसे मान लीजिए साइंटिफिक अप्रोच यूज करेंगे, इसके अंदर हम एबिलिटी बेस्ड ग्रुपिंग करेंगे, इसके अंदर हम इसमें हम कहीं ना कहीं बच्चों को प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड के थ्रू सिखाएंगे, इसमें हम बच्चों को कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट देंगे, प्रोजेक्ट सॉल्व करने के लिए उनको हेल्प करेंगे, असिस्ट करेंगे। तो यहाँ पे थोड़े से आंसर्स का जस्टिफिकेशन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अंडरस्टैंडिंग ऑफ चिल्ड्रंस नीड्स अगर हम कहते हैं तो हम ये यूज कर सकते हैं कि चूंकि बच्चे धीरे धीरे टीनेजर्स होने लग जाएंगे और टीनेजर्स की अपनी प्रॉब्लम्स अलग होती हैं, उन टीनेजर्स की प्रॉब्लम्स को मैं समझ सकता हूँ या समझती हूँ।
और उनके टीन एज में होने वाली जो दुविधाएं हैं, जो एक तरीके से उनके सामने जो एम्बिग्विटी है लाइफ को लेके, जो उनके फिजिकल चेंजेस हो रहे हैं, जो उनके हार्मोनल चेंजेस हो रहे हैं, जो उनके अंदर एक तरीके से समाज के प्रति नई भावना का विकास हो रहा है, समाजीकरण की प्रक्रिया में वो हैं, आइडेंटिटी अचीवमेंट की प्रोसेस में हैं, इन सारी चीज़ों को मैं बेहतर समझती हूँ या समझता हूँ। और इन चीज़ों को समझने के कारण मैं TGT की पोस्ट के लिए एक सुटेबल टीचर हूँ, क्योंकि इन चीज़ों का समझना एक अध्यापक के लिए उस अवस्था में ज़रूरी है। अगर अध्यापक और अभिभावक बच्चों को उस समय सपोर्ट नहीं करेंगे तो निश्चित रूप से बच्चे समाज के प्रति या शिक्षा के प्रति, लर्निंग के प्रति एक नेगेटिव एटीट्यूड डेवलप कर सकते होंगे और उनकी रुचि जो है शिक्षा में कम हो सकती होगी। तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या हो जाएगा, अंडरस्टैंडिंग ऑफ चिल्ड्रन साइकोलॉजी, इसको हम स्पेशली कनेक्ट कर सकते होंगे किससे, टीन एज से या एडोलेसेंट एज से। क्लियर हुआ? और एडोलेसेंट एज से कनेक्ट करने का मतलब किशोरावस्था से हम इसको जोड़ के बता सकते होंगे। और आप सबको पता है कि किशोरावस्था जो है ऐसी अवस्था है जो कि बच्चों के लिए स्ट्रेस एंड स्टॉर्म की अवस्था कही जाती है, यानी तूफान और तनाव की अवस्था कही जाती है, क्योंकि बच्चों के ऊपर कहीं ना कहीं दबाव होता है करियर सेट करने का अपना, कि भाई ओरिएंटेशन क्या होगा करियर में, उसका स्ट्रीम क्या रखना है, उसको आगे किस तरफ, किस दिशा में, किस क्षेत्र में आगे बढ़ना है, हायर एजुकेशन का प्लान करना है। साथ ही साथ अगर हम देखेंगे तो ये खासकर 10th के लेवल के अगर बच्चे तो उनके लिए बात हम कर रहे हैं, ठीक है। बिल्कुल आपका जो प्रश्न है वो ठीक है। 10th के लिए जो बच्चे हैं उनके लिए हम बात कर रहे हैं कि 10th के बाद 11th 12th में बच्चों को स्ट्रीम कहीं ना कहीं फाइनल करनी होती है कि वो साइंस स्ट्रीम से पढ़ाई करेगा, PCM लेगा या मेडिकल लेगा, या फिर वो आर्ट्स स्ट्रीम फॉलो करेगा या किसी और दूसरी दिशा में आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो वो बात हम लोग 10th के लेवल पे, 9th 10th के लेवल पे भी करेंगे, क्योंकि TGT वाले टीचर्स को कई बार रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है 9th and 10th की क्लासेस की भी मिलती है। बाकी इनिशियल जो क्लासेस है 6 to 8 वाली ऑब्वियसली उसके हिसाब से हम बात करेंगे तो वहाँ पे हम देखें अगर तो टीन एज की बात करके अपनी जस्टिफाई कर सकते हैं बात को, क्योंकि जनरली अगर सरकारी डेटा के हिसाब से चलें, गवर्नमेंट के जो एक तरीके से सेट नॉर्म्स हैं, तो हम कह सकते हैं कि भाई 6 से 11 साल प्राइमरी क्लास की एज है और 11 से 14 साल जो एज है वो किसकी हो जाएगी, 6, 7, 8 की क्लास की। तो कहीं ना कहीं वो वही एज है जिसमें कि लड़के और लड़कियां दोनों ही किशोरावस्था में प्रवेश करते हैं, ठीक है। और बाकी जो दूसरी बातें हैं वो हम इसमें जोड़ सकते हैं, हार्ड वर्क जोड़ सकते हैं, हम इसमें जो है एक तरीके से अपना ICT का प्रयोग जोड़ सकते हैं। जब देखो जब हम TGT या PGT के लेवल पे जाएंगे तो इसमें हम एडिशनल क्या जोड़ सकते हैं इसके अलावा, एक तो हम इसमें ICT का यूज जोड़ सकते हैं कि भाई मैं कंप्यूटर इस्तेमाल करता हूँ अपने डेली लाइफ में, और कंप्यूटर का इस्तेमाल करने के कारण या Social Media का इस्तेमाल करने के कारण या ICT का यूज करने के कारण मैं इस चीज़ के प्रयोग को लेकर अभ्यस्त हूँ, मैं कहीं ना कहीं इस चीज़ के प्रयोग को लेकर यूज टू हूँ और मैं इसको अपनी क्लास में as per the need of the students, as per the need of the topic और सब्जेक्ट ICT को इनकॉर्पोरेट करके बच्चों को अच्छी लर्निंग करवा सकता हूँ या करा सकता हूँ। इससे बच्चों का समय भी बच सकता है, बच्चों का लर्निंग एक्सपीरियंस ज़्यादा एनरिच्ड हो सकता है, बच्चे ज़्यादा लॉन्ग टर्म उस लर्निंग को परस्यू कर सकते हैं और इसका पॉजिटिव ट्रांसफर वो दूसरे विषयों को सीखने में भी कर सकते हैं। इस तरीके का आंसर हम यहाँ पे जस्टिफाई करने के लिए अपने ICT वाले स्किल को दे सकते हैं। इसमें क्या होगा, आपसे आगे प्रश्न पूछे जा सकते हैं एक तरीके से केस स्टडी बेस्ड, कि मान लीजिए आप गणित के टीचर हो तो गणित में कैसे आप ICT का यूज करोगे, है ना। अगर आप भाषा के टीचर हो तो भाषा की कक्षा में ICT कैसे इस्तेमाल करोगे, बच्चों को कैसे उसके लिए प्रेरित करोगे, ऑल that. तो उस पर थोड़ा सा हम अपना विचार रखें। हम कह सकते हैं कि सर अगर हम भाषा के टीचर हैं और भाषा में अगर मुझे ICT करने का प्रयोग आता है, ICT का इस्तेमाल करने की बात आती है, तो मैं बच्चों को अगर मान लीजिए समानार्थी शब्द सिखाना है, मुझे विलोम शब्द भी सिखाना है। अब एक शब्द मैंने लिया मान लीजिए आकाश, अब आकाश का मुझे बच्चों को क्या करना है, पर्यायवाची भी सिखाना है। तो मैं अगर उसकी सीट्स बना के ले जाऊं और उस स्लाइड्स बना के ले जाऊं और उसमें चित्र भी जोड़ दूं, साथ में एनिमेशन जोड़ दूं, तो बच्चों को विजुअल इम्पैक्ट अच्छा पड़ेगा। दूसरी तरफ क्या है कि मैं कलर अलग अलग इस्तेमाल कर सकती हूँ अगर मैं स्लाइड्स यूज़ करती हूँ, अगर मैं पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के तरीके से पढ़ा पाती हूँ स्मार्ट क्लासेस का इस्तेमाल करके, तो इससे बच्चों की विजुअलाइजेशन बढ़ेगी, इंटरेस्ट बढ़ेगा, अट्रैक्शन बढ़ेगा सीखने के प्रति उनका। ये सब बातें हम जस्टिफाई कर सकते हैं। साथ में जैसे बच्चों का उच्चारण कौशल ठीक करना है तो मैं कुछ उनको इस तरीके के जो उच्चारण, मानक उच्चारण वाले प्रोग्राम्स हैं NCERT की तरफ से लाए गए, या मान लीजिए जो दूरदर्शन पे कार्यक्रम चलाए जाते हैं न्यूज़ के, इंग्लिश में, हिंदी में, संस्कृत में, उन चीज़ों को बच्चों के सामने प्रस्तुत कर सकती हूँ थोड़े समय के लिए, ताकि बच्चे शुद्ध उच्चारण करना सीख सकते हों। ठीक, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं अपने आप को डिफेंड करने के लिए। तो ICT का यूज़ करना हम बता सकते हैं। इसके अलावा देखो हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे जैसा मैंने आपको बताया कि नई एबिलिटीज़ की अगर हम बात करें तो हम कहीं ना कहीं बोल सकते हैं कि सेल्फ लर्निंग के लिए हम बच्चों को मोटिवेट कर सकते हैं। सेल्फ मोटिवेटर हूँ मैं, ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि self learning, self motivation, self evaluation, ये सारी चीज़ें हम उनको बता सकते हैं। इसके साथ साथ इसमें हम क्या जोड़ सकते हैं, देखो हम उनको कहीं ना कहीं फिजिकल एक्सरसाइजेस के लिए प्रेरित कर सकते हैं। ये खासकर उन बच्चों के लिए जो कि स्पोर्ट्स वगैरह में अपनी हॉबी दिखा रहे हैं, वो इसको यहाँ पे बताएंगे तो कहीं ना कहीं उनकी ओवरऑल बात इंटीग्रेट हो जाएगी, जस्टिफाइड हो जाएगी। ठीक है, कि एक प्रश्न के उत्तर में भी आप यही बता रहे हो, आगे कहीं ना कहीं हॉबी में आपने इस चीज़ को मेंशन करना है अपने इंट्रोडक्शन में। ठीक है, तो या फिर आपने कोई प्रमाण पत्र स्पेशल अचीवमेंट में दिखाया हुआ है, वहाँ पे लिखा हुआ है कि मैंने स्पोर्ट्स में ये अचीवमेंट करी हुई है, तो ये कहीं ना कहीं इंटरलिंक हो जाता है आपसे और आप इसमें ज़्यादा अच्छे दिखते हो कि भाई आपने जो बातें करी हैं वो एक दूसरे से लिंक्ड हैं, एक दूसरे की कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं है। तो आप ये कह सकते हो कि सर Being a math teacher I am also good in sports, particular sports का आप नाम ले सकते हो जो भी आपका है, वॉलीबॉल, कबड्डी, खो खो जो भी है, और I am also good in that. So while teaching mathematics I will also be motivating students to give their extra time in physical sport so that their health can also be improved and they can also learn team spirit, they can also learn cooperative, can say cohesiveness, cooperativism, इस तरीके के भाव उनके अंदर, एक्सचेंज, शेयरिंग, ये सारी चीज़ें उनको समझ आ सकती हैं। कॉमन गोल को टीम के साथ कैसे अचीव करना होता है, ऐसी बातें समझ आ सकती हैं। ठीक है, तो कहीं ना कहीं उनके अंदर मैं लाइफ स्किल्स या जीवन से रिलेटेड जो मूल्य हैं, कौशल हैं, उनको भी सिखा सकता हूँ बीइंग अ स्पोर्ट्स पर्सन। तो ये चीज़ें हम उनमें जोड़ सकते हैं। किसी का आर्ट एंड क्राफ्ट का है, किसी का सिंगिंग का है, किसी का डांसिंग का है, वो यहाँ पे रिलेट कर सकता है कि मैं इसलिए सूटेबल हूँ क्योंकि विषय की भी पूरी जानकारी है मेरे पास। अब इसमें देखो सब्जेक्ट नॉलेज इंपॉर्टेंट हो जाएगा हायर लेवल की क्लासेस के लिए, तो आप यहाँ पे बोल सकते हो कि भाई सब्जेक्ट नॉलेज पे मेरी क्या है, पूरी कमांड है, और सब्जेक्ट नॉलेज पे कमांड होने की वजह से मुझे बच्चों को कोई भी विषय सिखाने में विषय के स्तर पे कोई समस्या नहीं है। इसके साथ साथ टीचिंग पेडागॉजी की मेरी समझ अच्छी है, मैंने ठीक से पढ़ाई की है अपने बीएड के टाइम पे, अपने डीएड के टाइम पे, तो कहीं ना कहीं बच्चों की जो व्यक्तिगत आवश्यकताएं हैं उनको समझते हुए कक्षा के शिक्षण विधि का या शिक्षण सामग्री का मैं चयन कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। इस हिसाब से मैं सुटेबल कैंडिडेट हो जाता हूँ। और साथ में मेरी जो हॉबी आपको मैंने बताई उसको भी रिलेट करके अपना आंसर यहाँ पे तैयार किया जा सकता है कि मैं सिंगिंग में अच्छा हूँ, तो कहीं ना कहीं बच्चों को पढ़ाते समय मैं अगर कोई तथ्य याद कराना है या कोई सूचना याद करानी है उनको, अब वो बच्चों के लिए बोझिल हो रही है, मन नहीं लग रहा उनका, उसमें बहुत एक तरीके से रोट लर्निंग हो रही है, तो उसको मैं लयबद्ध करके किसी न किसी गाने पर आधारित करके सिखाने की कोशिश कर सकता हूँ। अब इस समय क्या होगा कि आपको कह देंगे कि कभी ऐसा कोई प्रयास आपने किया हो तो बताओ, या आपने खुद पढ़ते समय कोई प्रयोग किया हो तो बताओ, तो आप निश्चित रूप से ऐसी कोई तैयारी करके जाएं, या आपने पहले ही कर रखी होगी तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी आपको, आप उसको इस्तेमाल करके वहाँ पे प्रेजेंटेशन दे सकते हो, वो आपको अच्छे नंबर दिलाएगा क्योंकि आप उसको जस्टिफाई कर रहे होगे जो आपने बोला है। ठीक है, कुछ जो डांसर्स हैं वो क्या कर, इसके अलावा आप क्या कह सकते हो कि सर स्कूल में पढ़ाते समय अपनी जो कक्षा की जिम्मेदारी है उसके अतिरिक्त कहीं ना कहीं हमें बच्चों का ऑल अराउंड डेवलपमेंट करना होता है, और उस ऑल अराउंड डेवलपमेंट करने के लिए मुझे कहीं ना कहीं बच्चों को जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं, जो को स्कॉलिस्टिक है, उसमें भी गाइडेंस देने की जरूरत पड़ेगी। और चूंकि मैं खुद डांसिंग में या सिंगिंग में या म्यूजिक में या आर्ट एंड क्राफ्ट में या गार्डनिंग में या जो भी आपकी हॉबी हो, स्पोर्ट्स में अच्छा हूँ या अच्छी हूँ, इसलिए मुझे लगता है कि उस तरीके की एक्टिविटीज़ में मैं बच्चों को ज़्यादा बेहतर निर्देशन या मार्गदर्शन या अभिप्रेरण प्रदान कर पाऊंगा या कर पाऊंगी, है ना। I can motivate, I can guide, I can instruct, I can help, I can assist, I can scaffold the learners in these areas also, so that it will help them for all around development. Clear हुआ ये? तो TGT level पे हम क्या करेंगे, PGT level पे सब्जेक्ट नॉलेज को इंपॉर्टेंस दे सकते हैं, हम इंक्लूसिव क्लास को इंपॉर्टेंस दे सकते हैं, हम different kind of teaching aids को क्रिएट करने की क्षमता हमारी जो है उसको हाईलाइट कर सकते हैं, हम एक तरीके से कहीं ना कहीं आईसीटी के यूज़ को हाईलाइट कर सकते हैं, हम कहीं ना कहीं अपनी हॉबी को रिलेट करके अपनी सुटेबिलिटी को जस्टिफाई कर सकते हैं और क्रॉस क्वेश्चंस के लिए तैयार हो सकते हैं। तो I hope this particular discussion will make you able to find out your answer about your suitability also. If the question will be asked like this, that what makes you qualified for this teaching position, या क्वेश्चन ऐसे भी हो सकता था ये वाला कि भाई आपको ही हम क्यों चुने, है ना, आप औरों से क्यों बेहतर हैं, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता था। तो आंसर यहीं से इसका निकलेगा सभी प्रश्नों का। और भी प्रश्न हो सकते हैं, देखो मैं प्रश्न सारे बताता हूँ कि सारे कौन कौन से प्रश्न होंगे जिसके उत्तर हम इस पूरी परिचर्चा से बना सकते हैं, निकाल सकते हैं। बस आपको काम क्या करना है, इनमें से जो आपकी अपनी बात है उसको रखना है अपने दिमाग में, जो आपकी बात नहीं है जिसको आप जस्टिफाई नहीं कर सकते उसको आप नहीं रखेंगे। और अगर कोई बात ऐसी रखते हैं जिसके लिए आप अभी तैयार नहीं है तो आने वाले समय में जो समय बचा हुआ है उसमें थोड़ा तैयार हो जाइए, थोड़ा अभ्यास कर लीजिए, ठीक है। और साथ ही साथ आप क्या ध्यान रखिए कि क्वेश्चन क्या है, जैसे एक तो यही क्वेश्चन हो गया कि आपको क्यों लगता है कि आप इस पोजीशन के लिए, इस पोस्ट के लिए क्वालिफाई करते हैं, उसके आंसर हम यहाँ से निकालेंगे। आपका जो सूटेबिलिटी वाला पॉइंट जो आपको लिखना है बायोडाटा में 9 नंबर में, उसके पॉइंट भी यहाँ से आप निकाल सकते हो। वो मैंने अलग से भी एक वीडियो डाली हुई है डिटेल्ड पूरी। दूसरी बात, तीसरी बात आपसे पूछता है आपकी स्ट्रेंथ क्या है, तो आप स्ट्रेंथ वाले विषय भी यहाँ से कहीं ना कहीं फाइंड आउट कर सकते हो। इसमें आप पर्सनल स्ट्रेंथ भी लिख सकते हो, जैसे पेशेंस लेवल आपका है आप वो बोल सकते हो, आप हार्ड वर्किंग या डिलीजेंट हो वो बोल सकते हो, आप कहीं ना कहीं कंपैशन रखते हो टीचिंग के लिए या बच्चों के लिए, या आप सेंसिटिव हो बच्चों की डेवलपमेंट को लेके, बच्चों की नीड्स को लेके, वो लिख सकते हो। आप ये लिख सकते हो कि भाई, या बता सकते हो कि भाई मैं शिक्षण को कहीं ना कहीं सामाजिक परिवर्तन का एक कारक मानता हूँ। I assume that teaching is a factor of social change and I want to be the agent of that social change. मैं ये भी बोल सकता हूँ इसमें कि सर मुझे लगता है कि जो टीचिंग प्रोफेशन है उस टीचिंग प्रोफेशन के माध्यम से समाज में अपेक्षित बदलाव लाए जा सकते हैं, अपेक्षित परिवर्तन लाए जा सकते हैं, जिससे कि समाज हमारा और बेहतर बन सकता है भविष्य के लिए। तो निश्चित रूप से मैं उस सामाजिक परिवर्तन का एक एजेंट या एक अभिकर्ता बनना चाहता हूं, और वो सारे गुण मेरे अंदर हैं जो कि बच्चों में वो अपेक्षित परिवर्तन ला सकते हैं जो कि शिक्षा के माध्यम से हम उम्मीद करते हैं, जो हमने सेट किए हुए हैं अपने करिकुलम के अंदर। ठीक, तो ये सारी बातें करके हम लोग ये भी आंसर निकाल सकते हैं, सूटेबिलिटी वाला भी, या आप क्यों दूसरों से बेहतर हैं उसका आंसर भी। उसमें से एक चीज जोड़ लें, या जैसे आप शिक्षक क्यों बनना चाहते हैं मान लीजिए आता है, तो भी हम ये बता सकते हैं कि भाई मेरे व्यक्तित्व के अंदर ऐसे गुण हैं जो कि मुझे शिक्षक के लायक बनाते हैं, शिक्षक के पद के योग्य बनाते हैं। साथ ही साथ शिक्षण के प्रति मेरी सोच पॉजिटिव है, ऑप्टिमिस्टिक है, और जैसा मैंने आपको बताया कि ये कहीं ना कहीं जॉब सेटिस्फेक्शन के लिए सबसे बेस्ट फील्ड है, क्योंकि इसमें अपनी जो व्यक्तिगत एक तरीके से जॉब सिक्योरिटी है वो तो मेरी सिक्योर हो ही रही है, साथ ही साथ अपनी जॉब के अंदर सेटिस्फेक्शन लेवल इसमें मुझे हाईएस्ट दिखता है। क्यों? क्योंकि जब मैं अपनी जॉब कर रहा हूँ तो सिर्फ मैं जॉब को वर्कलोड समझ के नहीं कर रहा हूँ, बल्कि ये मेरे लिए एक रुचि का विषय होगा, मेरे लिए एक अपने स्वयं के विकास का भी एक अवसर होगा। It will be opportunity, it will be an opportunity for my own development, for my own enrichment, right? Because I will be interacting with multilinguistic students, I will be interacting with students of multicultural cultural backgrounds. तो ये सारी चीज़ें जो होंगी वो मुझे कहीं ना कहीं विकसित करने में अपने आप को मदद भी करेंगी और साथ में मैं अपनी नौकरी को भी कर रहा हूँ। प्लस चूंकि मैं टीचिंग प्रोफेशन को एक नोबल प्रोफेशन मानता हूँ, मुझे लगता है कि यह सामाजिक बदलाव का और इस तरीके से देश में बदलाव का एक माध्यम है। तो वो जो संतुष्टि है मुझे कि मैं उसका कहीं ना कहीं एक अंग हूँ, मैं कहीं ना कहीं उसका एक पार्ट हूँ, मेरा भी इसमें रोल है, ये मुझे इसके प्रति आकर्षित करता है। ऐसी बातें कह के आप ये भी उत्तर यहीं से निकाल सकते हैं कि आप जो है टीचर ही क्यों बनना चाहते हैं, कोई और प्रोफेशन आप क्यों नहीं चुनते हैं। क्लियर हुआ? इसके अलावे अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि भाई आपकी स्ट्रेंथ क्या है, तो वो भी हम इससे निकाल सकते हैं। अगर आपके बारे में पूछा जाता है कि आपको जो है अन्य विद्यार्थियों से कौन सी चीज अलग करती है, बेहतर बनाती है, तो आप उसमें एक लाइन यही सब बताते हुए जोड़ सकते हैं शुरुआत में ही कि सर मैं इस बारे में सक्षम नहीं हूँ कि मैं ये बता सकूँ कि मैं दूसरे विद्यार्थियों से बेहतर हूँ, लेकिन मेरी इन इन जो मैंने आपको बताई इन इन क्वालिटीज की वजह से या इन इन एबिलिटीज की वजह से, इन इन क्षमताओं की वजह से मैं जरूर मानता हूं कि मैं प्रायोरिटी लिस्ट में कहीं ना कहीं ऊपर आ सकता हूं। ठीक है, बाकी अन्य विद्यार्थियों का चूंकि मैंने मूल्यांकन नहीं किया है और मैं उसके मूल्यांकन के लिए अपने आप को योग्य या सक्षम भी नहीं मानता हूं, क्योंकि हम सब समकक्ष हैं, एक बराबर हैं, एक जैसी क्षमता रखने वाले लोग हैं, एक ही जैसी योग्यता अर्हता रखने वाले लोग हैं, तो उस बारे में मेरा निर्णय अभी नहीं है कि मैं दूसरों से बेहतर हूं या नहीं। वह निर्णय आपका अपना निर्णय होगा सर, लेकिन मैं जरूर आपको अपने व्यक्तित्व की वो पक्ष बताना चाहता हूं जिसके माध्यम से मैं इस पद के लिए जरूर उम्मीदवार बनता हूं और मेरी उम्मीदवारी ठीक ठाक है, मेरी उम्मीदवारी जो है वो कहीं अच्छी है। इस तरीके से देखो 5-6 ऐसे क्वेश्चंस हैं ट्रिकी जो आपको परेशान करते हैं, वो सारे क्वेश्चंस के आंसर्स हम लोग इस तरीके से यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। आप इस वीडियो को देखकर अगर लगता है कि आपको इसमें मदद मिली है तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, ताकि और भी ऐसे ही जितने भी प्रश्न हैं उनको क्लब करके हम एक इस तरीके के छोटे छोटे पार्ट्स में आपको और वीडियोस प्रोवाइड कर सकें। और अगर आपको इससे लाभ मिलता है तो ऐसा करने में हमें खुशी होगी, हमें इसमें कोई दुविधा या कोई समस्या नहीं होगी। Thank you so much, good night and bye bye.